Good morning sir.
Good morning Meenu. Okay okay. कैसी है तैयारी?
ठीक है सर, कल देखा मैंने आपने तीन पीडीएफ और भेजी हुई है।
<laughs> हाँ।
उसी में सर मुझे ना इम्पोर्ट एक्सपोर्ट का प्रोसेस मैंने सब्जेक्टिव के लिए भी बहुत अच्छे से रट्टे लगाए थे, और अभी मुझे वो याद नहीं है इम्पोर्ट एक्सपोर्ट वाला प्रोसीजर। बाकी तो मुझे मतलब दो मैंने ओवरऑल गो थ्रू हुई थी मैं तीनों पीडीएफ से।
क्यों? अच्छा अच्छा।
सर उसके बहुत सारे स्टेप्स है, मतलब मुझे थोड़ा सा टाइम लगेगा उसको याद करने में ना। मतलब मैंने सब्जेक्टिव के लिए भी उसको अच्छे से लिख लिख के देखा था, तब मुझे मतलब याद हुए थे उसके जो प्रोसेस थे।
तो कल जो मैंने पीडीएफ डाली सिर्फ आपके लिए ही डाली थी कि मैं तो बाद में भी डाल सकता था, लेकिन जितना था ना मटेरियल प्लस वन टू का वो सारा डाल दिया है।
हाँ जी। हाँ जी, काफी कवरेज थी सर, मार्केटिंग की काफी कवरेज थी उसमें।
हाँ। <clears throat> सब सभी कवरेज हो गया।
और सारा इंपोर्ट एक्सपोर्ट इंटरनेशनल।
मैं क्या मैं क्या कह रहा हूँ, इसके अलावा कॉमर्स के क्वेश्चन की पीडीएफ में और नहीं डालने वाला।
ठीक है सर।
ठीक है। अब जो होगा, मान ले कल आपका interview होगा तो कल शाम का आपका डेमो ले लेंगे एक तो, मतलब जो भी आपका ओवरऑल एक्सपीरियंस रहा वो रिकॉर्ड कर देंगे, या फिर कोई
हाँ जी। शाम को सर पता नहीं पॉसिबल होगा नहीं होगा, बिकॉज ऑन द वे होंगे सर हम, तो टेलीफोन ही हो सकता है सर।
कल कर लेंगे, कल कर लेंगे, कल कर लेंगे ना, कल कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है।
हाँ जी।
तो मैं वही कहना चाहता हूँ कि जितना कॉमर्स का था सारा सिलेबस मैंने ऐप पे डाल दिया है।
हाँ जी सर।
ठीक है। इसमें हमने कवर किया है लाइक हरियाणा के बारे में, खासकर उसका मैप जो है वो आपको आना चाहिए, वो हाथ से बना के देख लेना एक बार।
अच्छा मैप, ओके।
मैप
मैंने कल सर डिस्ट्रिक्ट तो एक बार ओवरऑल किए थे रिवाइज, सो दैट कि एक बार थोड़ा सा सीक्वेंस में याद करने की कोशिश की।
जब आप मैप बन जब आप जब आप जब आप मेनू मैप बनाओगे ना तो थोड़ा और क्लियर हो जाएगा। लाइक आपने पंजाब के साथ बॉर्डर कौन कौन से हैं, अ, राजस्थान के साथ कौन से, ऐसे पूछ सकता है।
हाँ जी सर।
पंजाब हरियाणा के साथ कौन सा बॉर्डर लगा, मतलब कौन सा डिस्ट्रिक्ट लगता है अपना, सॉरी पंजाब और राजस्थान के साथ हरियाणा का कौन सा डिस्ट्रिक्ट लगता है, सिरसा हो गया जैसे, ठीक है, कॉमन हो गया ना वो।
सर सर ओके सर। हाँ जी।
तो इस टाइप से भी आपको, बिल्कुल बिल्कुल, मैं ये नहीं कह रहा कि आप हरियाणा जी के रट के जाओ, लेकिन उसका जो मैप है, डिस्ट्रिक्ट है, कौन से बॉर्डर लगते हैं, सेंटर में कौन कौन है, सेंटर में, अब ये पीछे interview जो मैंने, सेंटर में हरियाणा के जींद है।
बिल्कुल कॉर्नर में उस साइड है सर। जींद है सर। हार्ट ऑफ हरियाणा जींद।
इसी तरह कौन से ऐसे अ, जिले हैं जो किसी अदर स्टेट के साथ जिसकी बाउंड्री नहीं लगती, दो जिले हैं, बताइए कौन से।
अ, एक तो रोहतक है सर,
हाँ जी।
और एक और है सर, अभी याद नहीं आ रहा सर वो।
एक चरखी दादरी, एक चरखी दादरी, ठीक है, चरखी दादरी।
कौन सा है सर? चरखी दादरी।
हाँ। ये इन,
ओके सर, जैसे डलते थे मैं चेक करती रहती थी, सुन लेती थी सर वैसे।
अब आपको क्या करना है, जब भी आप जब भी आप सफर में हो तो एक बार सारा का सारा आप, क्योंकि जितनी यूनिट है सारी की सारी मैंने हर किसी को दी है,
पता नहीं मेरे को नहीं लगता फोर्टी।
ठीक है, तो वो भी आपको करके जानी है।
ठीक है सर।
कॉमर्स का इससे बाहर नहीं आए ऐसा प्लस वन की अकाउंट हो।
ठीक है सर, सारी सारी पीडीएफ से गो थ्रू हो जाऊँगी सर मैं एक बार।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। प्लस वन की अकाउंट हो, प्लस टू की अकाउंट हो, प्लस वन की बिजनेस स्टडी, प्लस टू की बिजनेस स्टडी, सारे के सारे के जितने शॉर्ट क्वेश्चन बनते थे ना मैंने सारे डाल दिए। ठीक है, तो आप उनको पढ़ जाना।
यस सर।
उसके अलावा बाहर से पढ़ने की ज्यादा जरूरत नहीं है, ज्यादा हेडेक लेने की जरूरत नहीं है।
हाँ जी सर।
हाय मैं सिलेबस भी कर जाऊँ अब तो सारा ये कर जाऊँ, इतना टाइम नहीं है। ये कर जाना सुफिशिएंट आपके लिए, पहली बात। दूसरी बात, हरियाणा का मैप बना के देख लेना और किस किस स्टेट के साथ कौन सी बाउंड्री लगती है ये आपको याद होना चाहिए। तीसरी बात, मैंने हरियाणा के जितने मुख्यमंत्री है उसकी पूरी कैबिनेट की पीडीएफ डाल दी गई है। आपने देखा हो तो ना तो गूगल पे है ना यूट्यूब पे है, देखा नहीं तो फिर भी पूरी की पूरी कैबिनेट।
सर आपने आपने सेंड कर दिया था सर, तो मैंने कहीं देखा ही नहीं फिर।
हाँ नहीं है भी नहीं, बच्चों के बहुत सारे कॉल आए उसके बाद तो सर जी हमें भी दे दो, हमें भी दे दो, हमें भी दे दो, तो वो कहीं नहीं है।
हम्म।
अब मैंने पहले भी आपसे बात की थी, आज भी बोल रहा हूँ, सेम पैरेलल कैबिनेट आपको इंडिया की याद करके जानी है। जैसे मान लिया कि आपसे दो ही क्वेश्चन पूछता है कॉमर्स वालों से, शिक्षा मंत्री और कॉमर्स मिनिस्टर कौन सा है इंडिया का और हरियाणा का। ठीक है, ये दो जरूर याद कर जाना, बाकी आप एक बार रिकॉल जरूर पढ़ जरूर जाना, ना हो तो कोई दिक्कत नहीं है।
ठीक है सर।
एक मैंने चंद्रयान थ्री के बारे में अच्छा खासा डाला हुआ है।
ठीक है सर। हाँ जी, मैंने देखा सिक्सटीन्थ वाली में डाला हुआ है सर।
उसके हाँ, ज्यादा नहीं है उसके उसके अंदर उसके जो पार्ट है उसके बारे में पूछा गया है।
यस सर।
ऑर्बिटर है, रोवर है, लैंडर है। लैंडर, हाँ, लैंडर को विक्रम नाम से दिया गया है, रोवर को प्रज्ञान नाम से दिया गया है।
प्रॉपर है, हाँ जी सर।
लैंडर का काम सिर्फ लैंड करवाना था, रोवर का काम वहां पर साइंटिफिक रिसर्च करना है।
हाँ जी सर।
ठीक है, तो ये सारा का सारा आप इसको जरूर पढ़ के जाना।
हाँ जी सर।
और एक इलेक्ट्रोल बॉन्ड के बारे में, चुनावी चंदे के बारे में आजकल जो चला हुआ है ना ये, इसके बारे में, इसके बारे में आप चाहे गूगल सर्च कर लेना, चाहे थोड़ा बहुत अगर मेरे पास टाइम होता है तो मैं कर।
हाँ जी। हाँ जी सर। हाँ जी, कर लिया सर मैंने। इलेक्टोरल बॉन्ड वो बॉन्ड होते हैं जो अ, जो ये इंडिविजुअल से लोन रेज करने के लिए, पैसा रेज करने के लिए दिए जाते हैं। पॉलिटिकल पार्टीज को जो है एक इंडिविजुअल को पैसा देना होता है इलेक्टोरल बॉन्ड्स में।
वेरी बिल्कुल बिल्कुल, ये आपको करना है। ठीक है, क्योंकि आजकल ये करंट मुद्दा है।
But sir recently this is this proposal is rejected by the Supreme Court.
Why?
कि उन्होंने सर ये इसको बैन कर दिया है कि ये इलेक्टोरल बॉन्ड जो है वो अभी वैलिड नहीं होंगे for this year.
Okay, for this year. तो ये जो चीजें हैं इलेक्ट्रल बॉन्ड के बारे में, ये आपसे पूछा जा सकता है क्योंकि ये करंट के मुद्दे हैं। अच्छा, एक क्वेश्चन मैंने शायद आपको बताया भी है interview में, पिछले interview में बच्चों से पूछा भी था, अ, चिराग
हाँ जी। हाँ जी, वो उसके बारे में भी पढ़ लिया है सर।
योजना क्या थी?
चिराग योजना जो है वो जो सरकारी स्कूल का बच्चा अगर प्राइवेट स्कूल में पढ़ना चाहता है तो उसके लिए योजना बनाई गई है।
ओके, तो मैं क्या, जैसे चिराग योजना होगी ये आपको पढ़ के जाना है।
ये कंडीशन थी सर।
ओके, न्यू एजुकेशन पॉलिसी के बारे में आपको बता चुका हूँ।
हाँ जी।
आप एक चीज और करना, ओल्ड एजुकेशन पॉलिसी और न्यू एजुकेशन पॉलिसी का डिफरेंस और कर लेना।
हाँ जी सर।
ठीक है, ये नोट डाउन कर लो चाहिए बातें आप।
ठीक है सर।
ठीक है, न्यू एजुकेशन पॉलिसी और ओल्ड एजुकेशन पॉलिसी का आपको डिफरेंस पता होना चाहिए।
हाँ जी सर, ठीक है। ठीक है सर।
ठीक है, ये हो जाएगा। और क्या था आपका लेटेस्ट, हमने इसके, हाँ एक ये रबी की फसलें, खरीफ की फसलें, जायद की फसलें, सुना है नाम क्या? नोट्स में है भी ये?
हाँ जी सुने हुए हैं सर।
हाँ, नोट्स में भी है, क्लास नंबर सिक्सटीन में डाला गया है।
हाँ जी है सर।
और जायद की फसलें को है ना कैश क्रॉप, कैश क्रॉप का नाम भी दिया गया है।
हाँ जी, सिक्सटीन में डाल।
जो जायद की फसलें होती है cash crop, cash crop, cash का मतलब होता है भाई इनको मतलब दो तीन महीने का ही इसका है, इजिली कैश में कन्वर्ट हो सकता है।
कैश प्रो। इजीली कैश में कन्वर्ट कर।
जैसे कि खरीफ की फसलें, ठीक है, मई जून जुलाई में बोई जाती हैं।
ठीक है।
रबी की फसलें अक्टूबर नवंबर दिसंबर में बोई जाती हैं। जायद की फसलें फरवरी मार्च में बोई जाती हैं। कौन कौन सी इन, इनके अंदर इंक्लूड करते हैं वो आपको होना चाहिए, कब कटाई करते हैं वो होना चाहिए, सब कुछ दे रखा आपको।
ठीक।
एक वो याद एग्रीकल्चर में ये पूछ सकता है बस आपसे।
ठीक है सर।
ठीक है, और ज्यादा स्ट्रेस लेने की जरूरत नहीं है interview में, ऐसा कुछ नहीं है कि भाई आपको नहीं आता, बहुत कुछ आता है मेनू आपको इतना करवा दिया गया है।
ठीक है सर।
मैं ये नहीं कहता भाई आपको पहले क्या आता था वो तो है ही है आपका सरप्लस में, लेकिन इतना करवा दिया कि ये कर जाओगे तो भी ठीक है। मैं इस बात की श्योरिटी देता हूँ आपको कि आपको interview में बैठोगे तो ऐसा नहीं लगेगा <clears throat> कि अनूप सर ने तो कुछ और करवा दिया, यहाँ कुछ और पूछ रही है, बिल्कुल भी नहीं लगेगा। इस बात की श्योरिटी मैं देता हूँ, ज्यादा दूर नहीं है, आप interview दे के निकलो तब कॉल कर लेना। ठीक है, हाँ, बस इतना है कि आप बी कॉन्फिडेंट रहिए।
ठीक है सर। हाँ जी सर। तो सर वही लगता है कि क्या पता कुछ ऐसा ना पूछ ले जो ना आता हो।
पहली बात, हेजिटेट नहीं होना है, सबसे ज्यादा जरूरी है कि हम क्या होते हैं, जैसे कि अभी तो जैसे आप interview दे रहे हो तो आपको पता है, आज जो मैंने स्पेशली जो टॉपिक रखा है वो ये कन्वर्सेशन के रिगार्डिंग ही है, क्योंकि क्वेश्चनिंग तो मैं आपसे बहुत ज्यादा कर चुका हूँ। ठीक है, हर interview में मेरे हिसाब से क्वेश्चन तो तीस थे, लेकिन बीस प्लस तो हमने पूछे पूछे हर कैंडिडेट से, और ऐसे हर कैंडिडेट से पूछे तो बहुत सारे क्वेश्चन हो गए। ठीक है, जो हेजिटेशन नहीं होना आपको, बस सबसे जरूरी यही है। आप मान लो कोई क्वेश्चन उसने उन्होंने पूछ लिया और आप रिप्लाई नहीं कर पाए तो कोई दिक्कत नहीं है, आप बोलना कि सॉरी सर मैं रिकॉल नहीं कर पा रही हूँ, या सॉरी सर मुझे नहीं आता है। interview जो नंबर होते हैं सबसे पहले कॉन्फिडेंस चेक किया जाता है आपका।
हाँ जी।
ठीक है, आपने बोर्ड पे अच्छे से प्रेजेंटेशन दिया, बस वहां जाके मत घबरा जाना कहीं ये तो सर जूम पे चल रहा था वो रियल में है सर मैं क्या करूं, ऐसा कुछ नहीं है। ठीक है, थोड़ा सा बाहर ही बैठे, पहले आपको जैसे मान लीजिए कि बाहर बैठाएंगे थोड़ा, जैसे एक कैंडिडेट अंदर होगा उस टाइम होगा, तो उस टाइम आप थोड़ा खुद को रिलैक्स करने के लिए थोड़ा लंबी लंबी सांसें ले सकते हो, या जो भी आपको मेडिसिन आप यूज कर, सॉरी मेडिटेशन आप जो यूज करते हो वो कर सकते हो, थोड़ा रिलैक्स रखना खुद को। ठीक है, बस ये रखना है कि हाँ मेरे को interview अच्छे से देना है।
ठीक। हाँ जी।
तो एक तो कॉन्फिडेंस के नंबर होते हैं, एक ईमानदारी के नंबर होते हैं, आपको झूठ नहीं बोलना। मैंने पहले भी interview में बोला है और आज भी मैं बोल रहा हूँ, आपको झूठ नहीं बोलना है। अगर आपने टीच किया है तो बी होनेस्ट होकर वो साहब बता देना, सर मैंने इतने महीने टीच किया है, यहाँ टीच किया है सर, मैं फिर नहीं कर पाई, कोई नहीं कर पाई। उसने पूछा भाई क्यों नहीं किया कंटिन्यू आपने, मान लिया आपने एक साल दो साल स्कूल में पढ़ा, फिर कंटिन्यू क्यों नहीं किया? सर फैमिली प्रॉब्लम थी, सर हेल्थ प्रॉब्लम थी, सर पर्सनल प्रॉब्लम थी, ये वर्ड यूज आप कर सकते हो। ठीक है। उन्होंने पूछा फैमिली प्रॉब्लम में क्या था, मतलब जो सच्चाई है वो बोलना है।
ठीक है।
ठीक है। अच्छा, मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन है आपसे, अगर उन्होंने ये क्वेश्चन कर दिया मीनू कि भाई अभी दो महीने के बाद हम hpsc जो है वो असिस्टेंट प्रोफेसर की वैकेंसी निकालने वाली, तो अगर आपका उसमें सिलेक्शन हो गया तो फिर ये जॉब आप तो छोड़ दोगे?
नहीं सर, अ, मैंने सर उसके लिए अप्लाई नहीं किया हुआ।
अभी तक तो निकला ही नहीं।
HPSC असिस्टेंट ऑफिसर नहीं निकला है सर?
HPsc असिस्टेंट, hpsc,
बीच में तो था काफी निक... सर उसके लिए आई थिंक नेट क्वालिफाइड भी तो चाहिए।
हाँ अच्छा, तो आपका नहीं,
तो मैंने नेट क्वालिफाई नहीं किया हुआ सर।
हाँ, तो फिर आप बच गए इस क्वेश्चन से। ठीक है, ये ध्यान रखना है पहली बात।
हाँ जी।
दूसरी बात, अगर आप ये पूछे भाई आप अदर स्टेट में अप्लाई क्यों नहीं किया, जितनी वैकेंसी निकलती निक, निकलती रहती है pgt की, डी ट्रिपल एस बी की निकलती है, राजस्थान की निकलती है, केवीएस की निकलती है, एनवीएस की निकलती है, बताइएगा।
सर मैंने ट्राई तो किया था, बट ये कि कॉन्टिन्यूशन में ट्राई करते रहे, लेकिन मेरा मेन था कि मेरा जो नेटिव प्लेस है मैं वहीं पे ही जॉब करूँ। बट मैंने फॉर अ प्रैक्टिस काफी सारे एग्जाम्स दिए हैं, एनवीएस के, केवीएस के, डीए ट्रिपल एस बी के एग्जाम्स तो दिए हैं।
ओके, तो कहीं interview तक गए हो आप?
सर interview तो इसी में ही होता है, एक अ, उसमें हो- हुआ था सर, एपीएस में हुआ था, तब उसमें मैंने interview दिया था सर।
ओके, आपने
आर्मी पब्लिक स्कूल में।
<clears throat> आपने अब भी कोई फॉर्म भर रखा है pgt लेवल पर किसी अदर डिपार्टमेंट hpsc के अलावा?
सर यूपी, यूपी का भर रखा है बस।
यूपी का भर रखा है। अगर आपकी वहाँ ज्वाइनिंग हो जाएगी तो आप यहाँ छोड़ दोगे क्या?
और डी ट्रिपल एस बी का सर, डी ट्रिपल एस बी का।
अगर आपकी आपकी अगर दिल्ली ज्वाइनिंग हो जाए तो आप क्या ये छोड़ दोगे क्या? क्योंकि दिल्ली में तो जो पे ग्रेड है वो ज्यादा है।
नहीं सर, मेरा नेटिव प्लेस ही यही है, मैं यहीं रह।
आपसे कि आप टीचिंग फील्ड में ही क्यों आए, ये रीजन बताइए।
यस सर, टीचिंग फील्ड में सर मेरा आने का पर्पस था क्योंकि स्टार्टिंग से ही जब मैं इलेवेंथ ट्वेल्थ क्लास में थी तो मुझे कुछ कंसेप्ट्स जब अच्छी लगती थी और दूसरे मेरे कलीग्स को, फ्रेंड्स को समझ नहीं आती थी तो मैं उन्हें पढ़ाती थी, तो उन्हें बहुत अच्छा लगता था कि you have some teaching aptitude. तो इसीलिए मुझे लगा कि मुझे टीचिंग में ही जाना चाहिए। फर्दर मैंने ग्रेजुएशन बीएड की सर, पोस्ट ग्रेजुएशन की, तो ग्रेजुएशन के बाद से ही मैंने ये सोच लिया था कि मुझे टीचिंग में ही जाना है सर।
ओके,
So that I can share my knowledge with my students.
Very good. हाँ, एक ये लाइन भी इसमें ऐड ऑन कर देना कि सर टीचिंग फील्ड में एक तो टाइम बच जाता है, लाइक मैं हाउस मतलब कि सर मेरे जैसे बच्चे हैं या मैरिड हूँ तो मुझे फैमिली को भी टाइम देना होता है, अदर फील्ड में इतना ज़्यादा नहीं है, टीचिंग में मैं अच्छे से मैनेज किया जा सकता है। दूसरा सर कि मैं सीखना भी चाहती हूँ, भाई बच्चों को सिखाऊंगी, साथ के साथ मेरा इंप्रूवमेंट भी होगा, मैं उनसे भी सीखूंगी। और कोई क्वेश्चन आपके मन में हो तो बताइए।
नहीं सर, एज सच तो कोई क्वेश्चन नहीं है।
हाँ, डेमो आपका ठीक था जो कल दिया, वेल एंड गुड, आपसे पूछ सकता है। तो हाँ, एक बात और ये कि आप है ना थोड़ा सा ये पहले से ही मान के चलिएगा, आप ये मत बोलना कि सर कि प्लस वन है प्लस टू है सर कोई भी टॉपिक दे दो, गल, ये गलत बात है। कल मैं ये बताना भूल गया, कोई भी टॉपिक तो कुछ भी दे सकते हैं,
हाँ जी। ओके सर।
समझ रहे हैं ना बात? क्या पता बैंक रिकॉन्सिलेशन में से कोई एक ऐसा टॉपिक दे दे कॉम्प्लेक्स, अब ये इसका ऊपर डेमो दो, ऐसा नहीं बोलना। आपसे पूछेंगे, आपसे पूछेंगे हाँ जी आ, आप को कौन सा सब्जेक्ट अच्छा लगता है, आप बोलो सर बिजनेस स्टडी, वो बोले ठीक है डेमो दो किसी टॉपिक पर, तो अपना डेमो दे सकते हो उसमें।
तो क्या बोलना चाहिए सर?
ठीक है, आपको ये लगने लग जाए ना, वो ऐसा क्वेश्चन पूछने लगे आपको कौन सा सब्जेक्ट अच्छा लगता है, आपकी स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट कौन सा है, तो आप है ना साथ में टॉपिक का नाम भी ऐड ऑन कर देना। सर मुझे सर मुझे रिवैल्यूएशन अकाउंट मैं बना सकती हूँ सर पार्टनरशिप में, वो मैं अच्छे से बना सकती हूँ, तो साथ में टॉपिक मेंशन ही कर दो, मतलब उनको मौका नहीं देना कि वो टॉपिक सेलेक्ट करे, समझ रहे हैं ना बात?
ठीक है सर। ठीक है सर।
हाँ, तो ये क्वेश्चन ये तो वो बोलते हैं ना ब्लंडर हो जाएगा भाई, कहीं से बोल दो सर आप प्लस वन का बताओ प्लस टू का बताओ, जैसे मैंने कल टॉपिक पूछा भाई आप कौन से टॉपिक पे दोगे, आपने बोला sir plus one plus two कोई भी बताओ। उनको चॉइस नहीं देनी, उनको चॉइस दी तो हम फंस गए।
हाँ जी सर।
तो जब भी वो आपसे पूछे कि आपका कौन सा सब्जेक्ट स्ट्रॉन्ग है, तो समझ जाना वो टॉपिक पे आने वाले हैं। उस टाइम फिर आप बोल देना कि सर पार्टनरशिप में मैं रिवैल्यूएशन अकाउंट अच्छे से ए, मतलब ब- पढ़ा सकती हूँ, करवा सकती हूँ, डेमो दे सकती हूँ, तो उस टाइप से।
हाँ जी।
ठीक है।
ठीक है सर।
हाँ, हमें अपने जो पसंदीदा टॉपिक है वही, तो आपको क्या करना है, ज्यादा नहीं, चार ही टॉपिक तैयार करने हैं। एक प्लस वन की बिजनेस स्टडी का, एक प्लस वन की अकाउंटिंग का, एक प्लस टू की बिजनेस स्टडी, एक प्लस टू की अकाउंटिंग का, चार टॉपिक है, उनको आप लिख के देख लेना चार पेज पर। ठीक है, सेंटर में टॉपिक लिखना है, टॉपिक का नेम पहले लिखना है क्योंकि वहां पर टाइम नहीं है।
ठीक है सर।
एक डेट वाला हो गया।
ठीक है सर।
ठीक है। और दूसरी बात जो और रह गई, जो कल मैं बताने से भूल गया, आपने बोर्ड को इरेज नहीं किया।
नहीं सर, वो तो मेरा बेटा आ गया था, बट मैं इरेज करती हूँ सर साथ साथ, और इरेज करते करते उन बच्चों से कम्युनिकेट करना है कि हम आप सबको ये सब रिवाइज करके आना, लाइक होम असाइनमेंट्स।
हाँ, याद रह जाएगा ना।
बोर्ड को इरेज करना, वहां पर नर्वस नहीं होना कहीं छोड़ के पैन।
हाँ जी। हाँ जी, वो प्रैक्टिस के ड्यूरिंग नहीं करती हूँ सर मैं।
हाँ प्रैक्टिस, हाँ ये नहीं करते, तो ये इरेज करके आना है, ये याद रखना, ताकि नेक्स्ट जो कैंडिडेट आए उसको क्लीन बोर्ड मिले।
हाँ जी। ठीक है सर।
ठीक है। और जब interview खत्म हो जाए तो सबको बोलना है कि थैंक यू सर, मैम हो तो कोई थैंक यू मैम, सर में सारे आ गए ऐसे, हर किसी को गर्दन हिला ला के नहीं बोलना है। मान लिया कि पांच का पैनल है, दो मैडम बैठी हुई हैं, तो बोला thank you sir, thank you ma'am, बस दैट्स इट, फिर अपने चले जाना बस।
हम्म। ठीक
ठीक है। एक तो ये, एक जो क- कपड़े हैं वो आपको अ, मतलब फॉर्मल ही डाल के जाने, फॉर्मल इन द सेंस है कि भी जो ज्यादा शादी विवाह वाले वो ऐसे चमकीले नहीं डाल के जाने, ये याद रखना।
है। यस।
और मेकअप मेकअप भी ठीक ही करके जाना है, ये भी ध्यान रखना है।
हाँ जी। ठीक है सर।
हाँ ज्यादा अपने को उनको हाईलाइट नहीं होना, बस सिंपल सा सोबर सा जो आपकी तरफ। और बताइए आपको क्या लगता है कि क्या हो, क्या पूछ सकते हैं, वो वाला क्वेश्चन कुछ है तो आपके मन में बता दीजिएगा।
नहीं सर, क्वेश्चंस तो वही है जो मेन बेसिक थे वो हो ही गए हैं। पर्सनल इन्फॉर्मेशन ज्यादा वो पूछेंगे नहीं, एकेडमिक्स का पूछ सकते हैं, बाकी सब्जेक्ट से रिलेटेड पूछेंगे, तो ऐसा कुछ ऐसा सच क्वेश्चंस है नहीं सर।
ओके। एक कल मैं न्यूज न्यूज़पेपर पढ़ रहा था, उसमें लिख रखा है कि शहरों के अंदर प्रति व्यक्ति, याद रखना शहरों के अंदर जो पर कैपिटा बोल सकते हो आप, प्रति व्यक्ति जो पेड़ होने चाहिए वो पचास वर्ग मीटर होना चाहिए, फिफ्टी वर्ग मीटर, ये याद रखना है भाई, इतने पेड़ होने चाहिए एक व्यक्ति के मीटर, ये आया हुआ था।
ठीक है, मीटर सर।
ठीक है। और इतना तो कुछ नहीं, तो हमने हरियाणा जीके कर लिया, कॉमर्स तो हमने
ठीक है सर। और अगर पूछते हैं आप न्यूज़पेपर पढ़ते हैं, तो न्यूज़पेपर तो मैं नहीं पढ़ती सर।
नहीं, नहीं पढ़ नहीं पढ़ती तो नहीं, मैंने पहले ही बोला है आपसे, पूछा आपकी हैबिट के, चलो बताओ मीनू आपकी हैबिट क्या है।
हॉबीज है सर मेरी टीचिंग, वॉचिंग इंस्पिरेशनल मूवीज और बैडमिंटन खेलना।
हाँ बताइए। अब आप आपसे ऐसे, अब जैसे आप पता है क्या सिस्टम है, अब है ना ये आपसे ऐसे ही पूछ लेंगे, जैसे आपकी हॉबीज पे आ गए तो आपने बोला इंस्पिरेशनल मूवी है जी मेरी हॉबी, ठीक है, फिर वो कोई एक मूवी का नाम बता देंगे, बताइए जी आपने देखी हुई है क्या,
हाँ जी, मैंने सर लेटेस्ट ट्वेल्थ फेल देखी थी जो कि इंस्पायरिंग मूवी है।
इंस्पायरिंग मूवी, ठीक है। तो आप है ना उसको जो जोनर है उसको भटकाना मत, पूछने को तो पूछ सकते हैं ट्वेल्थ फेल जो है किसने डायरेक्ट की थी।
सर फिल्म देखना है, उसकी डायरेक्टरशिप थोड़ा ना देखेंगे।
<laughs>
फिल्म की हमें तो थीम पे जाना है, उसकी डायरेक्टरशिप का क्या करेंगे।
ठीक है।
किसी ने भी बनाई, हमें तो देखनी है बस।
अच्छा। ओके। <laughs> तो टीचिंग है ये बोल सकते हो, ठीक है, या फिर आप बोल सकते हो लाइक, क्या बोलोगे और क्या है, और आपने क्या बोला था मूवीज के अलावा।
Playing badminton.
हाँ बैडमिंटन। तो बैडमिंटन के अंदर कितने प्लेयर होते हैं, क्या रूल है, बैडमिंटन कप लेटेस्ट किसने जीता, हरियाणा से बैडमिंटन का कौन है,
हरियाणा से कोई नहीं है सर, इंडिया में सानिया नेहवाल है और सानिया मिर्जा है।
अभी लेटेस्ट कौन से कप हुए थे, आगे कौन से होने वाले हैं, ये भी सर्च कर लेना अगर हॉबी में बोलो तो।
ठीक है सर।
ठीक है। वरना बोल वरना आप अगर सेफ जोन में जाना चाहो तो बोल सकते हो भाई कि सर टीचिंग मेरी मेन हॉबी है और मुझे कुकिंग पसंद है, बस लेडीज का तो वहीं से खत्म हो जाता फिर सिस्टम सारा, अगला क्वेश्चन ही नहीं करेगा फिर आगे।
Yes sir. हम्म। ठीक है सर।
तो जो भी आप हॉबीज, एक हॉबीज में बच्चे को ये पकड़ लेते हैं भाई सर आपकी हॉबीज क्या है। और बहुत सारे बच्चे गलती से पता क्या बोलते हैं, सर न्यूज़पेपर है।
हम्म हम्म।
अरे न्यूज़पेपर तो आप ये मान लो कि
हाँ, न्यूज़पेपर तो सर बहुत वास्ट है।
हाँ, इन इन इनसाइक्लोपीडिया है न्यूज़पेपर, तो कुछ भी पूछ सकते हैं वो तो। ठीक है, एक ये हो सकता है, तो आपकी हॉबीज के ऊपर क्वेश्चन आ सकता है।
हाँ जी सर।
और
तो टीचिंग और कुकिंग सर ये बोल दूँ बस?
बस टीचिंग कुकिंग बोल देना आप, इसमें कंफर्ट शायद मैं भी बता भी पाऊँ। और इसके अलावा आपका कोई क्वेरी हो तो बताओ, और कौन कौन से जोनर जहाँ पर आपको लगता है सर ये पूछ सकते हैं, वो ये पूछ सकते हैं, तो ऐसा कुछ मन में है तो वो बात कर लेते हैं।
नहीं सर। नहीं, अभी तो कुछ नहीं है सर माइंड में।
कुछ नहीं है। तो देखो पर्सनल इंफॉर्मेशन तो ये लेते नहीं। हरियाणा जीके के बारे में आपको बता दिया, एग्रीकल्चर के बारे में आपको बता दिया, और चंद्रयान के बारे में, इलेक्टोरल बॉन्ड के बारे में, हरियाणा के अंदर जो योजना है वो, कैबिनेट है वो, मे भी इतना इनफ है, इससे ज़्यादा ज़्यादा वो पूछते नहीं है।
हाँ जी।
आप जब interview देने लगोगे तो आपको पता है, एक डेमो हो गया अपना। चार टॉपिक याद करके जाना, ठीक है, ओके। और चार टॉपिक कॉपी पे लिख लेना और वो मेरे पास सेंड भी कर देना, मैं चेक भी कर लूंगा कि ठीक लिख रखे या नहीं लिख रखे, चारों टॉपिक याद करके, ठीक है।
ठीक है सर। ठीक है सर।
और बताइए, क्वेश्चनिंग करें क्या आपसे कुछ अब?
ठीक है सर। और सर फिर न्यूज़पेपर के लिए मना ही करना है कि नहीं पढ़ते तो कहते हैं फिर आप as a commerce teacher update नहीं रहते फिर।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, सॉरी सर, बस सबसे बेस्ट इलाज यही है, सॉरी सर। सॉरी के भी नंबर है मीनू रानी।
अच्छा, ठीक है सर।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, ठीक है। अपडेट वाला पॉइंट हटा देना फिर, अगर आपको ऐसा लग रहा है कि अपडेट वाले मेरे से कंफ्यूजन हो गया, मेरे से पूछ सकते हैं, तो अपडेट वाला छोड़ देना। भाई बोलना ही नहीं कि सर मैं अपडेट रहती हूँ बच्चों के साथ ऐसा सिस्टम, ये छोड़ देना, कोई दिक्कत नहीं है।
ठीक है, ये पॉइंट बोलना ही नहीं सर फिर।
बोलना ही नहीं है, जो अपने को लगता है वो पकड़ सकते हैं, वो बोलना ही नहीं है। तो एक तो कॉन्फिडेंस चेक होगा आपका, एक आपकी होनेस्टी चेक होगी, भाई झूठ बोल रहे हो सच बोल रहे हो, ठीक है।
हम्म हम्म।
एक आप क्वेश्चन बीच में मत काटना, हालांकि हालांकि आपका नेचर है कि आप नहीं काटते हो, ये तो अच्छी बात है। गुड लिसनर सबसे ज्यादा जरूरी है, ठीक है। और एक मैंने शायद आपको पहले बताया था, टू द पॉइंट बात करनी है, जड़े नहीं उखेड़नी उसकी, पूछा कुछ हम पहले मतलब वो बोलते हैं ना पहले इकट्ठा कर माहौल बना रहे हैं फिर जाके बता रहे हैं, ऐसा नहीं करना। जो पूछा गया है डायरेक्ट उसका answer दो, ठीक है।
हम्म।
जैसे मैंने बोला कि मैंने बोला कि अम, चंद्रयान थ्री के पार्ट के नाम बताओ, तो आपने बोला सर ऑर्बिट, रोवर और लैंडर, ठीक है।
ठीक है सर।
इसके बाद देखना इंटरव्यूअर चुप है तो थोड़ा सा एक्सप्लेन कर सकते हो, सर ऑर्बिट का काम ये है, ठीक है, कि मून की स्टडी करना, उसके एटमॉस्फेयर की स्टडी करना। रोवर का काम क्या है सर, सॉरी लैंडर का काम क्या है सर, जो रोवर होता है उसको सॉफ्ट लैंड करवाना अ, चाँद पे, और रोवर का काम है सर साइंटिफिक डेटा कलेक्ट करना चाँद से। ये जो बातें हैं ये तब बोलनी है, पहले तीन पार्ट के नाम बता दिए, फिर लगा कि आपको जो इंटरव्यूअर है लेने वाले हैं hpsc के मेंबर जो है वो थोड़ी देर के लिए पॉज उन्होंने लिया हुआ है, कोई क्वेश्चन नहीं करता नेक्स्ट, तब आप उसको एक्सप्लेन करना।
Okay sir.
आप क्या करते हो, पहले एक्सप्लेन करते हो फिर जाके कंक्लूड पे कंक्लूजन पे आते हो, वो नहीं करना, इससे थोड़ा बचना आपको, ठीक है। और ओवरऑल ठीक था, ऐसा कभी लगा नहीं कि नर्वस हो, लेकिन वहाँ पर भी नहीं होना है, ये भी थोड़ा ध्यान रखना, ठीक है।
सर वहाँ थोड़ा सा पैनल होता है तो थोड़ा सा और फेस टू फेस इंटरेक्शन ज्यादा होता है तो हो सकती है थोड़ा सा, बट कोशिश करेंगे कि ना हो नर्वसनेस।
इसका एक इलाज है जिससे आप अपने घर में नर्वस फील करते हो, लाइक आपके फादर है, हस्बैंड है, कोई है, उनके सामने interview दे दो। स- ये जिसके सामने आपको हेजिटेशन होती है ना, कोई तो होगा फैमिली में ऐसा जिसके सामने नर्वस फील,
हाँ जी सर। घर पे तो सर कोई नहीं है अभी।
कोई बाहर हो, कोई भी एक्स वाई जेड हो, आपकी कोई वही सखी सहेली हो जिसको आपको लगता है भी ये तो मजाक उड़ाएगी मेरा, तो ऐसे कैंडिडेट के सामने आप थोड़ा सा interview फेस कर सकते हो, उसका आपका थोड़ा कॉन्फिडेंस बिल्ड हो जाएगा।
हस्बैंड ही है बस।
ये काम आप किया जा सकता है, ठीक है। तो क्योंकि जब तो हम जूम मीटिंग कर रहे हैं तो इससे इतना ज्यादा तो नहीं होता, लेकिन हाँ एक तरीका पता चल जाता है, एक लहजा पता चल जाता है क्या क्वेश्चन करेंगे क्या नहीं करेंगे।
ठीक।
लेकिन जो ये नर्वसनेस वाला सिस्टम है, इसको आप इस तरीके से भी अपना अवॉइड कर सकते हो। कोई भी ऐसा पर्सन जिसके आपको लगे भाई ये मेरा मजाक सा उड़ाएगा, या फिर आपको थोड़ा सा शर्म सी लगा लो, कुछ भी मतलब हेजिटेशन लगा लो उसमें, तो उसके सामने एक बार जरूर रिप्रेजेंट कीजिएगा आप, ठीक है।
ठीक है सर।
और बाकी तो वो बोलते हैं भाई देखो थोड़ी बहुत नर्वसनेस तो सबको होती है, मुझे भी होती है, ऐसी बात नहीं है कि भाई मैं interview ले रहा हूँ तो मेरे को नहीं होती। जो बोलते ना, हर जितने भी अपने interview लिए हैं सभी कहीं ना कहीं कोई स्कूल में पढ़ा रहा है, कोई कॉलेज में पढ़ा रहा है, कोई कुछ कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है, लेकिन वह पैनल के सामने जाते तो नर्वसनेस थोड़ी बहुत होना लाजमी है, सबको होती भी है, ठीक है। जब आप एज ए टीचर हो तो नहीं होती, लेकिन एज ए स्टूडेंट होते हो तो वो बोलते हैं ना, बेंच पे बैठते ही बच्चा हो जाता है भाई, कोई कितना बड़ा चाहे लेक्चरर ही क्यों ना हो, ठीक है।
हाँ जी। हाँ जी।
अब आप जैसे मान लिया कि pgt के गवर्नमेंट टीचर लग गए, कल को आपका नेट हो गया और आपने असिस्टेंट प्रोफेसर वाले में interview देने जाओगे, तब भी नर्वसनेस होगी।
यस।
ठीक है, चाहे आप पाँच साल से लगातार पढ़ा रहे हो, तो थोड़ा बहुत होना लाजमी है, लेकिन उसको थोड़ा कंट्रोल में करना, बस इतना ना हो कि आपके वो बोले कि लिखो बोर्ड पर आपके हाथ कांपने लग जाए, इतना नहीं होना चाहिए।
हाँ जी।
बस इतना हो कि आप आपको फील हो, सामने वाले को नहीं। और एक थोड़ा सा स्माइली सा फेस वैसे भी आप रखते हो, लेकिन उनके सामने भी रखना है, थोड़ा हाँ हंसमुख रखना है आपको, ठीक है। और सबसे ज्यादा जरूरी है भाई, जो पैनल में बैठे हैं उनको जब आप interview देने जाओ तो उनके चेहरे पे भी हँसी हो आपको देखकर, ठीक है ना। मतलब अच्छा अच्छा सा माहौल बनाया जा सकता है, उनको खुश किया जा सकता है, सीधी बात यही है अल्टीमेट अगर मैं बात करूँ तो। और खुश हम क्वेश्चन से ही कर सकते हैं, उन्होंने क्वेश्चन किया, हमने answer दे दिया, उसके भी आप पर हो, हो जा सकता है। बस। तो कोई क्वेरी है तो मीनू आप बता सकते हो। माइक से।
नहीं सर, बस अभी तो फिलहाल नहीं है कोई क्वेरी सर।
ओके, तो ऑल द बेस्ट। सारे की सारी पीडीएफ डाल दी गई है, एक बार उसको जरूर रिवाइज करके जाना है, ठीक है।
Thank you. हाँ जी सर।
और मैं कोशिश करूँगा कि आज शाम तक एक दो अगर कुछ है तो वो डाल दे। कॉमर्स का सारा आ गया, इसके अलावा नहीं आएगा कॉमर्स का। तो आपको ये नहीं लगना चाहिए कि सर जी पता नहीं मेरे interview के बाद में भी डाल रहे हैं सर, ऐसा कुछ नहीं है।
ठीक है सर।
बस हाँ थोड़ी जीके वगैरह थोड़ा बहुत हो सकता है, ठीक है।
Okay sir.
चलो जी, कुछ पूछना है तो पूछिए शाबाश, वरना फिर इसको वाइंडिंग अप करते
नहीं सर, बस वही है कि जो आपने कल तीन पीडीएफ भेजी थी, एक बार उसमें से एक बार पढ़ लेती हूँ, कोई डाउट होगा तो आपको कॉल करके पूछ लूँगी सर।
हैं। बिल्कुल, चलिए जी, ऑल द बेस्ट मीनू, होप आपका सिलेक्शन हो जाए और अब जो लिस्ट आए उसमें आपका नंबर हो, ठीक है।
ठीक है sir. Thank you so much sir. हाँ जी। बस थैंक यू सर, यही चाहिए। <laughs>
जरूर जरूर होगा जी, हाँ।
ठीक है, ओके, थैंक यू सर।
ओके।